दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चानल इजी इंडियन किच्छन में वेलकम बाक फ्रेंड्स तो योर चानल इजी इंडियन किच्छन आज मैं कोई भी रेसिपी नहीं शेर कर रही हूँ आज मैं आपके साथ वो टिप्स शेर करूंगी जो हमारे फ्रेज को स्पार्कलिंग क्लीन लगती हैं आप वीडियो को जरूर से एंड तक देखेगा बहुत ही इंपोर्टन टिप्स हैं आप अगर उसको फॉलो करेंगे तो आपका फ्रेज बहुत ही साफ सुत्रा रहेगा और जो हम महनत से खाना बनाते हैं वो भी बहुत महीने भर भी अगर आप रख लेंगे ऐसे साफ फ्रेज में तो आपका खाना एक दम खराब नहीं होगा फ्रेज होता ही है स्टोर करने के लिए इसलिए उसको अच्छी तरह से साफ रखना चाहिए तो चलिए हम साफ करते हैं द अब ही अपने फ्रेज को साफ करने के लिए दिखिए कितनी मैली हुई है वो एरिया उसके लिए हम थोड़ा सा वाम वाटर कर लेंगे और डिश वाशर लीक्विड हम उसमें डालेंगे एक चमज सोडा और एक चमज नमक इसमें पड़ेगा और थोड़ा सा विनेगर आप लीक्विड जो पानी हम बना रहे हैं उसको दोबारा फिर बना सकते हैं अगर आपको लगे कि जो अटाच्मेंट्स के लिए भी हमको यही प्रॉसस यूज करना पड़ेगा यही लीक्विड तो अगर आपको लगे कि कम पड़ गया है तो नया आप बना के अंदर के गैसकेट का एरिया अच्छी तरह से हम इसको स्कॉच बाइट से साफ करेंगे देखिए स्कॉच बाइट से साफ हम बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं हमको बाहर का एरिया फ्रिज का एरिया नहीं साफ करना है पर यह जो अंदर की यह जो चानल है जिसमें यह गैसकेट फिट करते हैं उसको हम अच्छी तरह से साफ करेंगे और तब वो स्मूध बनेगा डर्ट फ्री और उसके अंदर वो गैसकेट जब हम डालेंगे तो एकदम वो अच्छी तरह से फिक्स हो जाएगी और गैसकेट किसी भी फ्रिज को के लिए बहुत इंपोर्टन होती है क्योंकि वो क्योंकि जादा एलेक्ट्रिसिटी खेचेगा नहीं तो इसलिए उसको जादा वोक नहीं करना पड़ेगा तो सबसे पहले हम इस ग्यासकिट के चानल को अच्छी तरह से क्लीन करेंगे स्कॉज बाइट से बहुत अच्छी तरह से क्लीन होती है इसमें कोई भी ऐसा कोई भी डर नहीं है हम इसको अच्छी तरह से क्लीन करेंगे और फिर यहीं लीक्विट से हम सारे अटाच्मेंट्स भी क्लीन करेंगे पर हम जो शीशे का पाथ है हम उसको स्पॉंज से साफ करेंगे देखिए मैंने अच्छी तरह से इससे साफ किया है यह कूलिंग एरिया और उसको अच्छी तरह से साफ और सित्रा रखने से कूलिंग में और जल्दी हम फ्रिज को कूल रख सकते हैं और इलेक्टिसिटी भी कम कंजियूम होती है देखिए मेला जो चानल था वो कैसे साफ हो रहा है इस लीक्विट से देखे नीचे वाला चानल हमारा मेला है हम उसे अच्छी तरह से साफ कर लेंगे देखिए यह जो लीक्विट वॉर्म हमने जो पानी का बनाया है वो बहुत ही अच्छा होता है और हल्का सा गरम होने के कारण जो मेल है वो बहुत ही अच्छी तरह से निकल जाती है दोस्तों मेरे चानल को जरूर से सब्सक्राइब कीजेगा और बेल आइकन दबाना मत भूलेगा ताकि मेरे नोटिफिकेशन आप तक पहुछते रहें देखिए जो भार का जो स्टील का फाइबर का रंग है वो हम हलके से स्कॉच बाइट से इसको साफ करेंगे देखिए कि स्कॉच बाइट से साफ कर सकते हैं और जो अटाच्मेंट्स हैं उसे भी हम अच्छी तरह से सब साफ करेंगे दोस्तों लास्ट तक आप वीडियो देखेगा क्योंकि मैं दो तीन टिप्स आपके साथ शेर करूंगी जो कि आपकी फ्रिज की लॉंजिविटी भी बढ़ाएगा और स्पार्क्लिंग क्लीन रखेगा विदाउट एने टाइप अफ इंसेक्ट अंदर कोई भी चीटी या चोटा कॉक्रोच आपको कभी नहीं दिखेगा देखे हमारा फ्रिज लिश लिश कर रहा है एक तम हमने स्पार्क्लिंग क्लीन कर दिया है इसको लास्ट में हमने गीले कपड़े से एक बार पहुचा था और उसके बाद फिर से सूखा कपड़ा एक हम पहुच के दस मिनिट के बाद हम इसमें सारे बाकी के अटाच्मेंट्स अटाच करेंगे मेरा फ्रिज लगभग पंदरा साल पुराना है और ये बहुत ही अच्छी तरह से चल रहा है इसके उपर मैंने कोई भी पैसा नहीं खर्च किया है वो सिरफ सफाई में मैं इसको साफ रखती हूँ देखे का एडिया सांफ हो चुका है हम हम धुलीवी गयसके जो की हमने उसी रिमीट से हमुवे हैं हम इसमें अटाच करेंगे इस बाद गलेंगे कहीं जो हम करateurs र्च किरम बोर ये पाव्डर होता है वह ब्यूद होता है वह हम उसके उपर डालेंगे और फिर फिक्स करेंगे उस को देखे हमारा फ्रिज स्पार्क्लिंग क्लीन हो चुका है और रेडी हो गया है कि हम जो भी किचन में हमने समान बनाया है मैंनत से उसको हम अंदर विफाज़त से रख सकें पीछे के हिस्से को भी साफ करना बहुत जरूरी होता है खासोर से आप यात रखेगा जब भी फ्रि कभी भी ओन फ्रिज को नहीं आप यू साफ कीजेगा प्लग उतार दीजेगा देखे मैंने कारंबोर का पाउडर इस पे छिड़तिया है और यह अच्छी तरह से अटाच हो गया है अब हम थोड़ा सा आटा लेंगे और उसके अंदर पोरिक पाउडर मिक्स करके उसकी अधर डाल रखेंगे इससे क्या होता है कोई भी प्रकार की चीटी या चोटे कॉकरोश हमारे फ्रिज में कभी भी एंटर नहीं करते हैं और यह जो बोरिक पाउडर होता है वो डिसिंफेक्ट होता है ओडरलेस होता है और कोई भी पॉईजनिस नहीं होता है इसलिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं दो तीन इधर उधर आप फ्रिज की अंदर इसको डाल दे और पंदरह दिन में आप चेंज कर सकते हैं इसको हमने सारे अटाच्मेंट्स लगा दिये हैं हमारा फ्रिज समान रखने के लिए रेडी हो चुका है नीचे जो सबजी रखने वारी बोरिक पाउडर मिक्स करके वो भी मैंने डाल दी हैं अब हम इसमें सारे अटाचमेंट्स अच्छी तरह से लगा देंगे दोस्तों इन चोटी चोटी टिप्स को आप जरूर से शेयर कीजिएगा और अपने कमेंट्स जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा हम सब इसको अच्छी तरह से फिक्स कर देंगे देखिए कितना साफ हो गया है हमारा फ्रिज और रेडी हो गया है स्टोरेज के लिए किच्चन में जो भी हम समान महनत से बनाते हैं उसे स्टोर करने के लिए ही हम फ्रिज खरीदते हैं और इसमें स्टोर करके रखने से हम बहुत दिनों तक उसको यूज कर सकते हैं और एक तम ताजा रहता है अगर हम फ्रिज को अच्छी तरह से साफ रखें किसी भी प्रकार का ओर्डर नहीं होता है आप ध्यान रखिएगा कि जो भी आप समान अंदर रखिएगा उसको ढखके रखिए, कवर्ड रखिए हमने फ्रिज को स्विच अन कर दिया है अब और हाडली 20-25 मिनिट में हमारा फ्रिज रेडी हो जाएगा क्योंकि इसकी गैसकिट बहुत ही अच्छी तरह से फिक्स हो गई है और गरम हवा एकदम भी अंदर नहीं जाएगी जो कि इलेक्ट्रिसिटी भी बहुत ही कम यूज सब सब साफ हो गया है okay then do take good care of yourself and follow these tips of cleaning your kitchen till then next my video okay then bye bye कर दो